नमस्कार मैं हूँ प्रियंका सारस्वत आप देख रहे हैं जनेर टैम्स का इस्पेशल सोग किस्सा जिसमें हम आपको बताते हैं वो किस्से जो आपने कहीं पड़े और सुने तो होंगे लेकिन हमारा मकसद आपकी उनी यादों को ताजा करना है और आज की जनरेशन को उसके की बारे में बताना है तो आज के किस्से हैं देश की पहली महला विदेश मंतरी और दिल्ली की पहली महला मुख्य मंतरी सुष्मा शुराज से जुड़े हुए सुष्मा सुराज ने अपने मजबूत इरादों का हर मोर्चे पर शशक्त परिचे दिया शुष्मा सुराज भ शुष्मा सुराज का एक भावक किस्सा है यमुना एक्सप्रेस वेपर एक इतालवी नागरिक का एक्सिडेंट हो गया था इस हाथसे में चार लोग घायल हुए थे तभी किसी ने शुष्मा को ट्वीट किया कि हाथसे में एक युवक फैरिस गंबिर घायल हुआ है और वो क शुष्मा सुराज का भावक किस्सा है वाशिंटन में एक 14 साल के सिक लड़के को उसके सह पाठी ने खुन से मारे और जमीन पर पटक दिया सिक लड़के के पिता का दावा था कि उसके बेटे को निशाना इसलिए बनाया क्योंकि वो भारतिया है उस वक्त शुष्मा ने किया मैंने अमेरिका में सिक लड़के की पिटाई की खबरें देखी हैं मैंने अमेरिका में भारतिये दूतावास से घटना के संबंद में रिपोर्ट बेजने के लिए कहा है शुष्मा सुराज ने एक रूसी युवक की भी मदद का भरोसा दिलाया था रूसी युवक एक मंदर के बाहर भीक मागने पर मजबूर हो गया था उस वक्त शुष्मा ने कहा कि रूस हमारा दोस्त है चैन्ने में मेरे अधिकारी आपकी हर संबब मदद करेंगे सुस्मा सुराज भले ही आज हमारे बीच नहीं है लेकिन उनके ये भावक किस्से और उनकी यादें हम देशा हर देशवासी के दिलों में जिन्दा रहेंगी आपको सुस्मा सुराज के ये भावक किस्से कैसे लगे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे जने टाइम्स धन्यवाद